नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ba परीक्षा में जो Long question होता है उसका Answer हमें कितने पेज में लिखना चाहिए। दोस्तों इस टॉपिक के ऊपर मैं दो वीडियो बना चुका हूं, फिर भी बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हैं और बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि सर जो Long question होता है उसका Answer हमें कितने पेज में लिखना चाहिए, इस टॉपिक के ऊपर आप वीडियो बनाइए। तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा और पूरा डिटेल में आपको समझाऊंगा कि जो Long question होता है उसका Answer आपको कितने पेज में लिखना चाहिए। तो आइए बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और जानते हैं कि ba exam के अंदर जो Long question होता है उसका Answer हमें कितने पेज में लिखना चाहिए। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि ba exam के अंदर जो Long question होता है, जिसको आप दीर्घ उत्तरीय प्रश्न बोलते हैं, जिसका Answer आपको 500 शब्दों में लिखने का निर्देश रहता है, यानी कि क्वेश्चन पेपर के अंदर जो आपका निर्देश रहता है कि इस क्वेश्चन के Answer आपको 500 शब्दों में लिखना है, वो दोस्तों आपके कितने तरह के आते हैं ये आपको जानना बहुत जरूरी है। यानी कि आपका BA first year, BA second year और BA third year तीनों ईयर के अंदर जो आपका क्वेश्चन आता है, आपका जो Long question आता है कितने प्रकार का आता है, सबसे पहले आपको ये जानना जरूरी है। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो आपका Long question होता है, चाहे आपका फर्स्ट ईयर हो, सेकेंड ईयर हो, थर्ड ईयर हो, दोस्तों आपका Long question तीन तरह का आता है। सबसे पहले जो आपका Long question आता है वो दोस्तों आता है आपका 10 नंबर का। उसके बाद दोस्तों दूसरा जो आपका क्वेश्चन आता है वो आता है दोस्तों आपका 15 नंबर का, और तीसरा जो क्वेश्चन आता है आपका, तीसरा क्वेश्चन आता है आपका 20 नंबर का। यानी कि BA first year, BA second year और BA third year तीनों ईयर के अंदर आपका जो Long question आता है, Long question दोस्तों आपका जो आता है 10 नंबर, 15 नंबर, 20 नंबर, तीन तरह का Long question आता है। और दोस्तों खास बात ये होता है कि जो आपका Long question आता है ये दोस्तों आपका जो निर्देश रहता है दोस्तों ये 500 शब्दों का ही निर्देश रहता है। यानी कि आपका जो 10 नंबर का क्वेश्चन होता है उसके अंदर भी आपको 500 शब्दों में ही लिखना होता है। जो आपका 15 नंबर वाला क्वेश्चन होता है उसके Answer भी आपको 500 शब्दों में ही लिखना होता है। और जो 20 नंबर का क्वेश्चन होता है उसके Answer भी आपको 500 शब्दों में ही लिखना होता है। यानी कि ये दोस्तों आपके तीनों टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं Long question के अंदर आते हैं। और ये तीनों जो Long question आपके आते हैं इसी में दोस्तों बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, बहुत सारे बच्चों को समझ में नहीं आता है कि जो Long question दिया हुआ है इसका Answer हमें कितने पेज में लिखना चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो आपका Long question आता है, चाहे BA फर्स्ट ईयर हो, BA सेकेंड ईयर हो, BA थर्ड ईयर हो, इसके अंदर दोस्तों आपका तीन तरह का जो क्वेश्चन आता है, 10 नंबर, 15 नंबर, 20 नंबर, इसमें दोस्तों आपको कंफ्यूज नहीं होना है। इसमें दोस्तों आपको क्या करना है ध्यान से समझ लीजिए। यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है कि जो आपका Long question आता है जिसमें 500 शब्दों का लिखने का निर्देश रहता है, यानी कि उसके अंदर आपका जो है कि 10 नंबर वाला क्वेश्चन भी 500 शब्दों में लिखना है, 15 नंबर वाला क्वेश्चन भी 500 शब्दों में लिखना है और 20 नंबर वाला क्वेश्चन में जो है कि 500 शब्दों में लिखना है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, कितने पेज में लिखना है, ध्यान समझ लीजिए। यहाँ पे दोस्तों आपका जो 10 नंबर वाला क्वेश्चन होता है उसका Answer आपको 3 पेज में लिखना है। यानी कि जो 10 नंबर वाला क्वेश्चन आता है उसका आंसर आपको तीन पेज में लिखना है। उसके बाद दोस्तों आपका जो पंद्रह नंबर वाला क्वेश्चन आता है उसका आंसर आपको साढ़े तीन पेज में लिखना है और जो बीस नंबर वाला आपका क्वेश्चन आता है उसका आंसर आपको चार पेज में लिखना है। यहाँ पर दोस्तों आप ध्यान से समझ लीजिए ताकि आपको एग्जाम के अंदर कोई कंफ्यूजन ना हो या फिर एग्जाम के अंदर आपको कोई डिस्टर्बेंस ना हो। तो यहाँ पर दोस्तों आप समझ लीजिए कि जो आपका दस नंबर वाला क्वेश्चन आता है, ये दोस्तों मैं आपको जो तीनों तरह के क्वेश्चन बता रहा हूँ, ये दोस्तों आपका तीनों तरह का Long question ही आता है। मैंने आपको पहले बता दिया कि जो आपका BA first year, BA second year, BA third year होता है, तीनों ईयर के अंदर आपका जो क्वेश्चन आता है Long question आता है। यहाँ पे दोस्तों आपको BA फर्स्ट ईयर के अंदर भी तीन तरह के क्वेश्चन मिलेंगे, BA सेकेंड ईयर के अंदर भी तीन तरह के क्वेश्चन मिलेंगे और BA थर्ड ईयर के अंदर भी आपको तीन तरह के क्वेश्चन देखने के मिलेंगे। लेकिन ये जो आपका तीनों तरह का क्वेश्चन होता है, तीनों दोस्तों आपका Long question ही होता है, इस बात को याद रखिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो दस नंबर का क्वेश्चन होता है, दस नंबर का क्वेश्चन दोस्तों आपको तीन पेज में लिखना है। जो आपका पंद्रह नंबर का क्वेश्चन होता है, पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आपको साढ़े तीन पेज में लिखना है और जो आपका बीस नंबर का क्वेश्चन आता है, बीस नंबर का क्वेश्चन आपको चार पेज में लिखना है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जो आपका दस नंबर का क्वेश्चन होता है, दस नंबर का क्वेश्चन आपको तीन पेज में लिखना है, पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आपको साढ़े तीन पेज में लिखना है और बीस नंबर का क्वेश्चन आपको चार पेज में लिखना है। अब दोस्तों यहाँ पे ध्यान देने वाली बात ये होती है कि जो आपका तीन पेज, साढ़े तीन पेज और चार पेज होता है दोस्तों, पेज किसको बोलते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका पेज होता है, जो लिखते हैं, जिसके ऊपर आप लिखते हैं, जो कॉपी आपको दी जाती है exam के अंदर, तो यहाँ पर दोस्तों दोनों साइड का मिला करके, यानी कि लेफ्ट और राइट दोनों साइड का मिला करके आपका एक पेज होता है और एक पेज के अंदर दो पन्ना होता है। तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो तीन पेज का मतलब क्या हुआ, तीन पेज का मतलब हुआ छः पन्ना, यानी कि जब आप छः पन्ना लिखेंगे तब आपका तीन पेज कंप्लीट होगा। उसी तरीके से यहाँ पे दोस्तों आपका साढ़े तीन पेज है, तो साढ़े तीन पेज का मतलब क्या हुआ, साढ़े तीन पेज का मतलब हुआ सात पन्ना। और यहाँ पर दोस्तों चार पेज दिया हुआ है तो चार पेज का मतलब क्या हुआ, तो चार पेज का मतलब हुआ आठ पन्ना। तो इस तरीके से दोस्तों exam के अंदर आपको पेज काउंट करना है, पन्ना काउंट करना है। आपको ये नहीं देखना है कि जो आपका तीन पेज, साढ़े तीन पेज या जो आपका चार पेज है, यहाँ पर दोस्तों आपको लेफ्ट राइट काउंट करके ही गिनना है। इस तरीके से आपको जो है कि सिंगल नहीं गिनना है। तो इस बात को याद रखिएगा दोस्तों कि जो आपका दस नंबर का क्वेश्चन होता है Long question, पंद्रह नंबर का जो Long question होता है, जो बीस नंबर का Long question होता है, दस नंबर वाले क्वेश्चन को तीन पेज में लिखना है, पंद्रह नंबर वाले क्वेश्चन को साढ़े तीन पेज में लिखना है और बीस नंबर वाले क्वेश्चन को चार पेज में लिखना है, इससे कम आपको नहीं लिखना है। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि जो Long question होता है, Long question के आंसर लिखते समय कितना हेडिंग लिखना चाहिए। क्योंकि दोस्तों BA exam के अंदर चाहे BA फर्स्ट ईयर हो, BA सेकेंड ईयर हो, BA थर्ड ईयर हो, तीनों ईयर के अंदर आपको क्या करना होता है कि जो आपका Long question होता है, Long question के आंसर लिखते समय आपको हेडिंग भी लिखना पड़ता है, आपको पॉइंट भी लिखना पड़ता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ध्यान देने वाली बात यह है, आपको समझने वाली बात यह है कि जो आपका Long question होता है, एक Long question के आंसर लिखते समय आपको कितना हेडिंग लिखना चाहिए। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपका जो Long question होता है, चाहे आपका दस नंबर का हो, चाहे आपका पंद्रह नंबर का हो, चाहे आपका बीस नंबर का हो, किसी भी टाइप का अगर आपका Long question आता है तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है कि Long question के आंसर कितने हेडिंग में लिखना चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो भी आपका Long question होता है, एक Long question के आंसर आपको कम से कम छः हेडिंग में, सात हेडिंग में, आठ हेडिंग में लिखना है, इससे कम आपको नहीं लिखना है। चाहे आपका दस नंबर का हो, चाहे आपका पंद्रह नंबर का हो, चाहे आपका बीस नंबर का हो, आपको क्या करना है कि आपको कम से कम छः, सात या आठ हेडिंग में ही लिखना है, इससे कम हेडिंग में आपको नहीं लिखना है। क्योंकि दोस्तों BA exam के अंदर अगर आप छः, सात, आठ हेडिंग से कम लिखते हैं तो इससे क्या होता है कि आपका जो नंबर होता है, आपका नंबर काटा जाता है। कॉपी चेक करने वाले जो एग्जामिनर होते हैं दोस्तों, जो है कि आपके हेडिंग को ही देखते हैं, आपके राइटिंग को देख करके नंबर देते हैं। तो exam के अंदर दोस्तों आपको हेडिंग जो है कि अच्छे तरीके से लिखना है और कोशिश करना है कि आपका जो हेडिंग है ज़्यादा से ज़्यादा आप हेडिंग में लिखें, पॉइंट में लिखें। क्योंकि अगर आप पॉइंट में लिखेंगे, हेडिंग में लिखेंगे तो इससे जो है कि आपका जो है कि लिखने का जो आपका राइटिंग है और आपका जो दिखने का जो आपका पेज है वो दोस्तों अच्छे तरीके से आपका राइटिंग भी दिखेगा, लुक भी आपका अच्छा रहेगा और जो कॉपी चेक करने वाले एग्जामिनर होते हैं उनको भी जब अच्छा दिखेगा और जो आपका क्वेश्चन का आंसर रहेगा, खासकर जो आंसर होता है वो दोस्तों जो एग्जामिनर को जब एक्सप्लेन किया हुआ दिखेगा तो एग्जामिनर दोस्तों आपको अच्छा खासा नंबर देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक बात और ध्यान देना है कि आपका जो Long question होता है उसका आंसर अगर आप लिख रहे हैं, चाहे वो आपका दस नंबर का हो, पंद्रह नंबर का हो, बीस नंबर का हो, तो वहाँ पे दोस्तों आपको कम से कम छः, सात, आठ हेडिंग में लिखना है, इससे कम हेडिंग में आपको नहीं लिखना है। तो यहाँ पे दोस्तों क्लियर हो गया कि exam के अंदर जो आपका Long question होता है उसका आंसर आपको कितने पेज में लिखना है। तो मैंने आपको बता दिया दोस्तों कि BA exam के अंदर तीन तरह के Long question आते हैं, एक आता है दस नंबर का, दूसरा आता है पंद्रह नंबर का और तीसरा आता है बीस नंबर का। लेकिन आपको यहाँ पे ध्यान क्या देना है कि जो आपका दस नंबर वाला क्वेश्चन होता है, दस नंबर वाले क्वेश्चन के आंसर आपको तीन पेज में लिखना है, पंद्रह नंबर वाले क्वेश्चन के आंसर आपको साढ़े तीन पेज में लिखना है और बीस नंबर वाले क्वेश्चन के आंसर आपको चार पेज में लिखना है। और यहाँ पे दोस्तों आपको एक बात और ध्यान देना है कि जो भी आपका Long question आता है उसमें दोस्तों आपको पाँच सौ शब्दों में ही लिखने का निर्देश दिया जाता है, चाहे आपका दस नंबर का हो, पंद्रह नंबर का हो, बीस नंबर का क्वेश्चन हो, तीनों में दोस्तों आपको पाँच सौ शब्दों में लिखने का निर्देश देता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ये कंफ्यूजन नहीं होना है कि पाँच सौ शब्दों का निर्देश दिया हुआ है तो यहाँ पर मैं तीन पेज में लिखूँ कि चार, तीन पेज में लिखूँ कि चार पेज में लिखूँ। यहाँ पर दोस्तों आपको नंबर को देखना है और नंबर को देखने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको निर्देश को पढ़ना है और निर्देश को पढ़ने के बाद ये आपको क्या करना है, तीन पेज, साढ़े तीन पेज या चार पेज में आपको लिखना है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको क्लियर हो गया होगा कि जो Long question होता है उसके आंसर में कितने पेज में लिखना चाहिए। आगे दोस्तों अगर आपको कोई दिक्कत होता है तो कमेंट करके बताइएगा, मैं आपके दिक्कत के परेशानी को जो है कि उसका सोल्यूशन मैं आपको दूंगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।